नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GS exam web पर। तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे साउथ अमेरिका का पॉलिटिकल मैप, इसमें कितने कंट्रीज़ हैं, उनकी लोकेशन क्या है और वो कंट्रीज़ किस ओशन से बॉर्डर शेयर करते हैं और उनकी जो वहाँ पर जो इम्पोर्टेंट प्लेसेस हैं जो कि सभी एग्ज़ाम्स में आते हैं, तो वो सारे इम्पोर्टेंट प्लेसेस भी हम इसमें डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले हम इधर कंट्रीज़ नेम लिखे हैं, इनको एक बार देख लेते हैं, उसके बाद आपको मैपिंग के जरिए से समझाएंगे। तो जो हमारा यहाँ पर पहला कंट्री है वो है अर्जेंटीना और इसकी जो कैपिटल है वो है ब्यूनोस आयर्स, ठीक है। उसके बाद हमारा अगला कंट्री यहाँ पर बोलिविया है, तो इसकी जो कैपिटल वो है सुक्रेन। नेक्स्ट हमारा कंट्री है ब्राज़ील, इसकी राजधानी है ब्राज़ीलिया। आप चिंता नहीं करिए, आपको इस वीडियो में एकदम ऐसे बताने वाले हैं जो कि आपको एकदम सही तरीके से एक ही वीडियो में याद हो जाएगा, अच्छे तरीके से एकदम आपके दिमाग में बैठ जाएगा। आपको इसके बाद कोई और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। पहले एक बार देख लेते हैं, उसके बाद यहाँ पर हम लोग मैपिंग में भी एक एक कंट्री को अच्छे से देखेंगे। तो चलिए नेक्स्ट कंट्री हमारी है चिली, इसकी राजधानी है सैंटियागो। नेक्स्ट कंट्री कोलंबिया, इसकी राजधानी Bogota. Ecuador Quito. French Guiana, इसकी राजधानी केन है। नेक्स्ट कंट्री हमारा गुयाना है, इसकी राजधानी जॉर्ज टाउन है। And Paraguay, Asuncion, Peru, Lima, Suriname, Paramaribo, Uruguay, Montevideo, Venezuela, Caracas, ठीक है। चलिए अब हम लोग अपना मैप को जूम कर लेते हैं और इनको मैप के जरिए से देख लेते हैं कि कौन सी कंट्री कहाँ पर पड़ती है और किस ओशियन से वो अपना बॉर्डर शेयर करती है और वहाँ के कौन-कौन से इम्पोर्टेंट प्लेसेस हैं। तो चलिए हम अपना मैप थोड़ा जूम कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ में आए। और हम लोग जो अपने मैप में है वो यहाँ से स्टार्ट करेंगे कंट्रीज़ को इस तरीके से देखते हुए यहाँ पर लास्ट में ब्राज़ील में ख़त्म करेंगे आके, ठीक है। तो चलिए अपना ये मैप है इसको हम थोड़ा जूम कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो हम यहाँ से स्टार्ट करने वाले हैं। ये जो जगह है, तो ये जो कंट्री यहाँ पर आपको दिख रही है इसका नाम, नाम है, इसी का नाम है फ्रेंच गुयाना, ठीक है, इसका नाम है फ्रेंच गुयाना। और यहाँ पर जो एक फेमस प्लेस है उसका नाम है कायरो कोरो, ठीक है। तो यहाँ पर जो कि सैटेलाइट लॉन्चिंग स्टेशन है इसलिए ये फेमस है। एंड जो हमारा अगला कंट्री है वो यहाँ पर है सूरीनेम, ठीक है, सूरीनेम। तो इसकी जो कैपिटल है वो है पैरामारिबो। तो यहाँ पर आपको इसी से याद रखना है इसकी कैपिटल क्या है और इसका, इस कंट्री का नाम क्या है, ठीक है। और अगर बात करेंगे किस ओशियन से अपना बॉर्डर शेयर करती हैं, तो जो ये आपका ऊपर वाला जो यहाँ तक का है ये अटलांटिक महासागर में ये सारी कंट्रीज अटलांटिक महासागर से बॉर्डर शेयर करेंगे, ठीक है। तो आपको ये बात ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट कंट्री हमारा ये गुयाना है, ठीक है, गुयाना।
और इसकी जो कैपिटल है वो है जॉर्ज टाउन, ठीक है, आपको इससे याद रखना है। और ये किस ओशन से बॉर्डर शेयर करता है, तो ये अटलांटिक महासागर से अपना बॉर्डर शेयर करता है यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद हमारा अगला यहाँ पर जो कंट्री वो वेनेजुएला है, ठीक है। इसकी जो राजधानी है वो है काराकस, ठीक है। और यहाँ पर एक बहुत ही इम्पोर्टेंट प्लेस है जो है माराकाइबो, ठीक है। माराकाइबो यहाँ पर एक पोर्ट है जो कि ऑयल पोर्ट है, ठीक है। और माराकाइबो यहाँ पर लेक भी है, तो आपको यहाँ से याद रखना है। जब हम आपको फिजिकल मैप कराएंगे तो यहाँ पर एक बार एक वीडियो में लेक भी ठीक डिस्कस करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला कंट्री है वो है कोलंबिया, और कोलंबिया की जो राजधानी है वो है बोगोटा, ठीक है। बोगोटा इसकी जो राजधानी है, और ये दो ओशन से अपना बॉर्डर शेयर करता है। इस तरफ अटलांटिक महासागर हो जाएगा और इस तरफ इस तरफ प्रशांत महासागर, ठीक है। तो ये अगर क्वेश्चन आ जाए कौन सा साउथ अमेरिका का कौन सी कंट्री है जो दो सागर से अपनी बॉर्डर शेयर करता है, तो वो है दो महासागर से बॉर्डर बॉर्डर अपना शेयर करता है, तो वो है कोलंबिया, ठीक है। ऊपर अटलांटिक, नीचे प्रशांत महासागर। चलिए देख लेते हैं अगली कंट्री हमारी। अगली कंट्री हमारी है ये वाली इक्वाडोर। ये है इक्वाडोर और इसकी राजधानी है क्विटो। और इसी के आगे एक आइलैंड पड़ता है गैलापागोस, ठीक है। ये जो है आपका बायोडाइवर्सिटी के लिए और जो बायो खाद होती है ना उसके लिए फेमस है, ठीक है। तो आपको याद रखना है गैलापागोस, ठीक है। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट नीचे कंट्री है ये हमारा है पेरू, ठीक है। पेरू, इसकी जो राजधानी है वो है लीमा, आप लोग देख चुके हैं। और इसको जो फेमस है वो है इसमें फॉस्फेट एंड नाइट्रेट के यहाँ पर भंडार हैं, ठीक है। इस कंट्री में फॉस्फेट एंड नाइट्रेट के, ठीक है, फॉस्फेट एंड नाइट्रेट के भंडार हैं यहाँ, तो आपको इससे याद रखना है। और अगर क्वेश्चन पूछ दे ये किस महासागर से अपनी बॉर्डर शेयर करता है, तो ये यहाँ पर आपका पैसिफिक ओशन प्रशांत महासागर आ जाएगा। तो हमारा नेक्स्ट कंट्री है ये वाला जो है बोलीविया, ठीक है। ये है बोलीविया और इसकी कैपिटल है लापास। यहाँ से क्वेश्चन बनता है कौन सा कंट्री लैंडलॉक है, ठीक है। नॉर्थ साउथ अमेरिका का कौन सा कंट्री लैंडलॉक है, तो आप ये देख सकते हो इस तरीके से। ये है आपका चिली और ये है आपका पेरू, तो ये इस तरह से बॉर्डर यहाँ से बनाता है और तो ये एक लैंडलॉक कंट्री है, ठीक है। उसके नीचे जो हमारा अगला ये आपको कंट्री दिख रहा है ये है पराग्वे, ठीक है। इसकी जो राजधानी है वो है असंसियन, ठीक है, असंसियन इसकी राजधानी है। और देखा जाए तो ये भी आपका एक लैंडलॉक कंट्री है, तो आपको इसको याद रखना है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं अपना नेक्स्ट कंट्री नीचे ये वाला, तो ये जो आपको पतला पतला यहाँ से दिख रहा है ये है चिली।
और जो चिली की आपकी कैपिटल है वो है सैंटियागो। सैंटियागो इसकी कैपिटल है। और ये पतला पतला यहाँ से आपको दिख रहा है, ये है, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ इम्पोर्टेंट प्लेसेस हैं, उनको हम आपको बता देते हैं, बहुत ही इम्पोर्टेंट है, आपको वो ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर एक जगह है एरिका नाम की, एरिका, जो कि बिगेस्ट, वर्ल्ड की बिगेस्ट कॉपर माइंस है, बिगेस्ट कॉपर माइंस है, तो आपको ये याद रखना है। और इसी के इधर पे एक ईस्टर आइलैंड पड़ता है, अगर पूछ दिया जाए तो ईस्टर आइलैंड कहाँ है, तो वो चिली में है, ठीक है, चिली के पास है, चिली के ही वो में पड़ता है, तो ईस्टर आइलैंड है, आपको ये भी याद रख लेना। उसके बाद देख लेते हैं अपना नेक्स्ट कंट्री। तो हमारा नेक्स्ट कंट्री इसमें है ये वाला अर्जेंटीना। अर्जेंटीना की जो कैपिटल वो है ब्यूनस आयर्स, ब्यूनस आयर्स। और ये अगर आपका देखा जाए तो ये कंट्री जो है वो यहाँ तक है और ना ही ये लैंडलॉक कंट्री है, ठीक है। ये इधर अटलांटिक महासागर से अपना बॉर्डर शेयर करता है। उसके बाद हमारा यहाँ पर आपको एक छोटा सा कंट्री दिख रहा है, ये है उरुग्वे। और जो उरुग्वे की जो कैपिटल है वो है मोंटेवीडियो। और अगर एक क्वेश्चन आ जाता है कभी आपको कंफ्यूज करने के लिए, क्या उरुग्वे और पराग्वे दोनों आपस में बॉर्डर शेयर करते हैं, तो नहीं करते हैं, ठीक है। बीच में अर्जेंटीना एवं ये ब्राज़ील पड़ जाता है, तो ये दोनों आपस में बॉर्डर शेयर नहीं करते हैं, आपको ये बात याद रखनी है। उसके बाद हमारा जो कंट्री बच जाता है वो है ब्राज़ील। चलिए हम लोग ब्राज़ील को भी देख लेते हैं। तो ये जो आपको बड़ा सा, ये साउथ अमेरिका का सबसे बड़ा कंट्री है ब्राज़ील, ये है ब्राज़ील। और इसकी राजधानी बहुत ही इजी है, ब्राज़ीलिया, ठीक है। यहाँ पर कुछ इम्पोर्टेंट प्लेसेस हैं, जैसे यहाँ पर है रियो डी जेनेरियो, ठीक है, जो कि आपको पता होगा किस लिए फेमस है। इसको आपको हमें कमेंट के बॉक्स में बताना है कि ये प्लेस किस लिए फेमस है। उसके बाद यहाँ पर आपका आ जाता है सेंटोस, एक सेंटोस यहाँ पर कॉफ़ी पोर्ट है। सेंटोस यहाँ पर एक पोर्ट का नाम है जो कि कॉफ़ी पोर्ट के नाम से फेमस है, ठीक है, एक कॉफ़ी पोर्ट कहा जाता है। और यहाँ पे एक साओ पोलो, ये है कॉफ़ी रीजन, ठीक है, इसको बोला जाता है। और यहाँ पर एक और इसी के अंदर एक जगह आ जाती है जिसका नाम है फजेंडा, ठीक है। ये जो साओ पोलो है आपकी जगह, यहाँ पर ये कॉफ़ी रीजन है। और एक फजेंडे जगह यहाँ पर कॉफ़ी बोई जाती है सबसे ज़्यादा ब्राज़ील में, ठीक है। वर्ल्ड वाइड भी यहाँ पर कॉफ़ी सबसे ज़्यादा बोई जाती है।
ठीक है, तो ये हमने इस वीडियो में जो साउथ अमेरिका की कंट्रीज़ थी उनको देखा, उनकी कैपिटल क्या है और वहाँ के जो फेमस प्लेसेस थे वो किस ओशन से बॉर्डर शेयर करते हैं, ये सब देखा। नेक्स्ट वीडियो में हम आपके लिए लेकर आएंगे इनका फिजिकल मैप कि यहाँ पर कहाँ पर पहाड़ हैं, कहाँ मरुस्थल हैं, कहाँ झील है, कौन सी नदियाँ हैं, ये सब लेके आएंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।